आप हमें ये भी बताइए कि किसान भाई अपनी मिट्टी और पानी इन दोनों की जांच कितने कितने अंतराल पे करवाए, मतलब क्योंकि फसल दो बार बोई जाती है तो कितने समय के अंतराल पर किसान भाई मिट्टी और पानी की जांच करवाएं?
जी हाँ। देखिए मैडम, मिट्टी और पानी की जांच का जहाँ तक सवाल है तो पानी का तो ऐसा है कि ज़्यादा जल्दी जल्दी इसमें परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन जब हम हमारी जो ट्यूबवेल है उसको गहरा करवा रहे हैं या ट्यूबवेल दूसरा खुदवाया है तो उससे पहले पानी की जांच आवश्यक है, क्योंकि हर ट्यूबवेल में उसकी गहराई का भी फर्क पड़ता है।
जी। आवश्यक है।
यदि हम ट्यूबवेल को नीचे गहराई से ज़्यादा ले रहे हैं तो वहाँ भी उसमें लवणों की मात्रा कम हो सकती है या बढ़ सकती है, संभावना बढ़ने की ही है। इसलिए नई ट्यूबवेल या ट्यूबवेल की गहराई बढ़ाने से पहले किसानों को अपना पानी का नमूना जांच करवाना आवश्यक है। इसी प्रकार आजकल किसान भाई क्या कर रहे हैं कि इंटेंसिव क्रॉपिंग ले रहे हैं, यानी कि एक ही साल में दो या तीन फसलें, जिनके पास पानी उपलब्ध है वो तीन तीन फसलें ले रहे हैं।
जी। जी।
बाकी साधारण सिफारिश ये है कि एक बार साल में एक बार किसान भाई अपनी मिट्टी की जांच करावें, लेकिन जब हम सघन कृषि के लिए के जा रहे हैं तो हमें प्रत्येक फसल से पहले मिट्टी की जांच करवाना आवश्यक है, क्योंकि जो हम फसल लेंगे वो दूसरी लेंगे, एक सीजन में एक क्रॉप लिए दूसरी में दूसरी लेंगे, तो उस फसल की पोषक तत्वों की आवश्यकता भी भिन्न भिन्न होती है।
जी। जी। भिन्न भिन्न हो।
इसलिए हमें हर जो फसल ले रहे हैं हम उससे पहले मिट्टी की जांच करानी आवश्यक है।